दोस्तों हमारी बॉलीवूट और साउथ इंडस्ट्री में इतनी खुबसूरत खुबसूरत अभिनेत्रिया हैं जिन्होंने अपने खुबसूरत आदाओं, स्माइल और के लग लुक से कई सारी अभिनेताओं को अपना दिवाना बनाया हुआ है जो इनसे बेंतहा महबत करते हैं और इनके साथ शादी शिदा होने के बावजूद प्यार में पागल हैं लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि जिन साथ और बॉलिवूड अभिनेत्रियों के कई सारी अभिनेता दिवाने हैं वो शादी शिदा होने के बावजूद एक आक्टर के दिवानी है। जो कि इनकी कड़ी दिवानी है तो पिर आई जल्द से एक एक कर जान लेते हैं इन सभी के बारे में तो दोस्तों आपको बता दे कि साउथ और बॉलिवूड की मशूर अभिनीत्रिया किस दिकच अभिनीता के पीछे दिवानी है तो वो कोई और नहीं बलकी बॉलिवूड के सिंगम यानिया जदेवगन है जो आज बॉलिवूड के मोस्ट पॉपुलर और हाइस फेड आक्टर है और साथ ही कई बॉलिवूड फिल्मों में काम कर इन्होंने दर्शकों को अपना दिवाना बना लिया है तो आई एक एक कर जान लेते हैं साथ और बॉलिवूड के कौन सी शादी शुदा अभिनित्री इनकी दिवानी है इस लिस्ट में सबसे पहले नाम आता है अभिनित्री रविना टंडन का लेकिन ये बात किसी से जग जाहिर नहीं करने चाहेती क्योंकि ड्रवीना को लगता है कि ऐसा करने से इनकी इमीज पर दाव लग सकता है इस लिस्ट में नमबर दो पहला है श्रया सरन का जो कि साउथ इंडुस्ट्री की हाइस्ट पेड अभिनित्री हैं और शादिशुदा भी हैं मगर इनोंने अज़देवगन की दिवाने पन में जो कर दिखाया है वो अभिनित्री कोई नहीं कर सकती तरशल जब दृश्वम फिल्म में इन्हें ओफर हुई थी तब इन्हें पता चला था कि उसमें अज़देवगन की बीवी का रोल इन्हें करने को मिला है तो श्रेया सरन बहुत ज़दा खुश हुई एकसाइडिड हुई और इन्होंने अपने दिवाने बन के चलते ही साउथ इंडूस्ट्री की मूवी मास्टर पीस जाने मन्टू खोंकार जैसी बड़ी बजटेड फिल्म को रिजेक्ट कर दिया था जिसके चलते इन्हें खास इसी फीस दी जा रही थी ऐसे में अब आप यह सोच सकते हैं कि सिर्फ फिल्म आजे देवगन की पतनी का खिरदान भाने के लिए अपने लाइफ के मुस्ट लक्सीरियस मूवीज को इन्होंने त्याग दिया था और इसी बात से पता चलता है कि श्रयसा रन आजे देवगन के साथ काम किया था जिसकी वजह से ये रात और रात स्टार बन गई थी मगर गोल्टी बहल से शादी करने के बाद इनका दीवानापन अभी तक पर करार है जिसके कारण इनके पती कभी कबार इनसे खाफा तक हो जाते हैं मगर सोनानी बेंद्रिस को इससे कोई फर्क नहीं अगरवाल का जिनोंने आजे देवगन के साथ सिंगम फिल्म में काम किया है तब से तो इनका सिका बॉलिवूड में भी चलने लगा और साउथ इंडस्ट्री में तो ये इनकी पॉपलारिटी की स्पीड इतनी जादा तेज हो गई है कि मारट होने के बावजूद भी इस व अपने राय कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं और साथे साथ ऐसी और इंटरस्टिंग वीडियो को देखने के लिए और ऐसी खबरों से जुड़े रहने के लिए आप हमारे चानल को तुरंत सब्सक्राइब करें